हम बाढ़ के त्रासदी से जो परेशान लोग हैं, दिक्कत में है, उनको हर हालत में सुविधा पहुंचाएंगे। ये जो बाढ़ अभी जो पानी आई है वो बहुत पानी सबसे ज़्यादा अभी 20 साल 25 साल के समय में सबसे ज़्यादा पानी बिहार को छोड़ा गया है नेपाल के द्वारा।
हम्म।
ये सरकार हर स्तर पर लगी हुई है, नीचे से लेकर ऊपर के स्तर तक लगी है, हर तरह की सुविधा पहुंचाई जा रही है। उनके बचाव में हमारे अधिकारी लगे हुए हैं और जो दिक्कत और परेशानी हो रही है उसका भी जल्द से जल्द हम लोग समाधान कर लेंगे।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप LiveCities देख रहे हैं। बिहार में बाढ़ आया हुआ है, मुख्यमंत्री Nitish Kumar एक्शन में भी है। देखिए, मुख्यमंत्री Nitish Kumar अब से कुछ देर पहले हवाई सर्वेक्षण कर रहे हैं और बाढ़ का जायजा ले रहे हैं। बात करने के लिए साथ बिहार सरकार के कद्दावर नेता हैं, मंत्री हैं बिहार में श्रवण कुमार। बिहार में बाढ़ आया हुआ है।
बाढ़ तो उत्तर बिहार के कई इलाकों में है और बाढ़ से काफ़ी नुकसान भी हुए हैं। बिहार की सरकार और लगातार मुख्यमंत्री जी बाढ़ पर नज़र रखे हुए हैं, हमारे जल संसाधन मंत्री भी नज़र रखे हुए हैं, सभी डीएम और सभी अधिकारियों को लगा रखा गया है।
हम्म।
किसी भी कीमत पर हम बाढ़ के त्रासदी से जो परेशान लोग हैं, दिक्कत में है, उनको हर हालत में सुविधा पहुंचाएंगे, उनकी जान माल की हिफाजत हम करेंगे और कर रहे हैं और इन चुनौतियों का हम सामना करेंगे।
कई जगह पे तटबंध भी टूट गया है, भारी मात्रा में जो लोग हैं वो परेशान हो रहे हैं, कह रहे हैं कि खाना पीना का भी दिक्कत हो रहा है।
नहीं, परेशानी तो है, जब आपदा आती है तो आपदा से मुकाबला किया जा सकता है, आपदा को रोका नहीं जा सकता है, तो उससे मुकाबला किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
और जहाँ परेशानी में दिक्कत में जो लोग हैं उनके लिए काम किया जा रहा है, युद्ध स्तर पर काम हो रहा है। तटबंध टूटे हैं और तटबंध बहुत लंबे समय में बना है और अब ये जो बाढ़ अभी जो पानी आई है वो बहुत पानी सबसे ज़्यादा अभी 20 साल 25 साल के समय में सबसे ज़्यादा पानी बिहार को छोड़ा गया है नेपाल के द्वारा।
हम्म।
तो इस पर सरकार का पूरा पूरा ध्यान है और जो लोग को दिक्कत हो रही है उसके लिए सारे उपाय किए जा रहे हैं और उस दिशा में सरकार काम कर रही है।
पर विपक्ष के नेता हैं वो सवाल भी खड़े कर रहे हैं, जैसे कि लालू यादव की दोनों बेटी है रोहिणी आचार्य और मीसा भारती बाढ़ पीड़ितों से मिलने गई थी और कह रही थी कि हम लोग लगातार जो हमारी टीम है वो काम कर रहे हैं, पर सरकार के लोग कहाँ हैं, सरकार के लोग कोई सुविधा क्यों नहीं दे रहे हैं?
नहीं, उनको गलतफहमी होती रहती है, जो लोग विपक्ष में हैं उनको गलतफहमी होती है।
हम्म।
ये गलतफहमी दूर कर लेना चाहिए। सरकार हर स्तर पर लगी हुई है, नीचे से लेकर ऊपर के स्तर तक लगी है। हर तरह की सुविधा पहुंचाई जा रही है। उनके बचाव में हमारे अधिकारी लगे हुए हैं और जो दिक्कत और परेशानी हो रही है उसका भी जल्द से जल्द हम लोग समाधान कर लेंगे।
जो अधिकारी हैं उनको भी निर्देश दे रहे हैं।
नहीं, वो अधिकारियों को लगातार
नहीं, श्रवण कुमार लगातार डीएम को, सीओ को, तमाम लोगों को फोन कर देते हैं, अभी एक्शन में है।
नहीं, ये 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 जहाँ जहाँ से फ़ोन अभी भी आ रहा है वहाँ के अधिकारियों से बातचीत कर रहे हैं।
हम्म
कल कांग्रेस के एक लीडर का फ़ोन आया, जो नेता विपक्ष है, कांग्रेस के विधायक दल के लीडर हैं, कट शकील अहमद खान साहब का फ़ोन आया।
हम्म शकील अहमद खान।
वो कटिहार में है, अपने क्षेत्र कदवा में है, वहाँ से उनका फ़ोन आया था।
हम्म
मैंने तुरंत रिस्पॉन्ड किया, वहाँ के अधिकारियों को फ़ोन किया और वहाँ पर सारे अधिकारी देख रहे हैं। हमने उनसे पूछा कोई और दिक्कत है, तो बोले दिक्कत नहीं है, आपके संज्ञान में डाला है।
चलिए, आपके संज्ञान में डाला है, पर कुछ लोग आपदा में अवसर खोज रहे हैं, राजनीतिक भी कर रहे हैं, अपनी चेहरा भी चमका रहे हैं, उन लोगों को क्या कहिएगा?
देखिए, बिहार की जनता जानती है कि एक से एक परेशानी, एक से एक दिक्कत बिहार में, चाहे बाढ़ हो, चाहे सुखाड़ हो, चाहे अन्य तरह की त्रासदी हो, तो मुसीबतों में अगर एक आदमी खड़ा है, उसका नाम Nitish Kumar है, उसके लिए हर तरह के बात को सोचते हैं, करते हैं, उसका निदान करते हैं।
हम्म
और Nitish Kumar हमेशा कहते हैं कि ये जो राज्य का जो खजाना है, इसका, इस पर पहला हक जो पीड़ित लोग हैं, आपदा से परेशान लोग हैं, आपदा से प्रताड़ित लोग हैं, उनका पहला अधिकार है। तो राज्य के खजाना का जो पैसा है वो इनके लिए है जो आपदा से पीड़ित है, आपदा से परेशान है, मुसीबत में है, परेशानी में है, उनको आगे बढ़ाने में, उनको समस्या का हल करने के लिए है।
अट्ठाईस से उनतीस जिला बाढ़ की चपेट में है।
नहीं, बाढ़ तो आई है और बाढ़ का जो इलाका है ने, नेपाल से जुड़े हुए जितने नदियां हैं वो सारे उफान पर हैं, खतरे के निशान से ऊपर।
हाँ, तटबंध भी टूट।
लेकिन अब धीरे धीरे रिजॉल्व हो रहा है, धीरे धीरे पानी कम रहा है, लोगों को राहत पहुंचाया जा रहा है, लोगों को सुविधा पहुंचाया जा रहा है और जो दिक्कत और परेशानी है उसका हल निकाला जा रहा है।
चलिए, हल निकाला जाएगा, पर एक सवाल बिहार में खूब गूंज रहा है और विपक्ष के लोग हैं इसको लेकर सड़क पर भी उतर गए, नाम है स्मार्ट मीटर। करें ये स्मार्ट मीटर नहीं बल्कि खूनचुसवा मीटर है। कांग्रेस के लोग कह रहे हैं कि जिसमें स्मार्ट लगा दिए वो समझ जाइए स्मार्ट तरीके से आपका जेब खाली कर देगा।
देखिए, जब बिजली हम उपयोग करते हैं तो बिजली उपयोग करेंगे तो पैसा देना पड़ेगा।
हम्म जी।
तो चाहे स्मार्ट मीटर रहे या सामान्य मीटर रहे, उसके उपयोग से में तो पैसे लगते हैं।
जी।
तो आप स्मार्ट मीटर पर उंगली क्यों उठा रहे हैं? आप क्या समझते हैं इसके बारे में, क्या आपको जानकारी है? स्मार्ट मीटर आप लगाइएगा तब ना आपको जानकारी मिलेगी कि भाई इसमें क्या खूबी है, क्या खराबी है। तो आप लगा ही नहीं है और उंगली उठाने लगे हैं। तो कहने का मतलब है कि कोई भी चीज़ पारदर्शी तरीके से सरकार अगर करना चाहती है, सरकार उसको आगे बढ़ाना चाहती है, तो विपक्ष का एक ही काम है उसका विरोध करना। विपक्ष का एक ही काम है उसके खिलाफ माने आंदोलन करना। विपक्ष का एक ही काम है कि उसके लिए अखबार में और टेलीविज़न में उसके खिलाफ वातावरण बनाना और जनता को भड़काना। इस तरह का काम विपक्ष को नहीं करना चाहिए। विपक्ष को बात को पूरी तरह से समझ लेना चाहिए कि आखिर इसमें क्या खूबी है, क्या खराबी है, तब इन सवालों को उठाना चाहिए।
तेजस्वी यादव तो हल्ला बोल दिया, बिहार के अड़तीसों जिलों में प्रदर्शन कर रहे हैं स्मार्ट मीटर के खिलाफ।
तो आप प्रदर्शन तो कर रहे हैं 2025 के लिए, स्मार्ट मीटर के लिए थोड़े कर रहे हैं।
2025 के लिए मतलब?
2025 में जो चुनाव आने वाला है उसके लिए आप हल्ला कर रहे हैं कि भाई अभी से लगे रहेंगे तो 2025 में जनता हमारे साथ खड़ी हो जाएगी। बिहार की जनता बहुत सूझबूझ वाली है, बिहार की जनता बहुत समझदार है, ऐसे लोगों से बहुत सावधान है बिहार की जनता जो लोग सत्ता पर काबिज होना चाहते हैं, हथियाना चाहते हैं, और जनता के से कोई मतलब नहीं है, जनता से कोई उनके समस्या से, उनके परेशानी से कोई मतलब नहीं है। ये बिहार की जनता सब जानती है।
इन दिनों प्रशांत किशोर बिहार में खूब एक्टिव हैं, आप लोगों के साथ भी काम किए, आप लोगों के लिए काम किए हैं और कल वो पार्टी का भी लॉन्च कर रहे हैं, पर Nitish Kumar को लेकर भविष्यवाणी कर रहे हैं कि तीन एस Nitish Kumar को डुबा देगा, एक शराबबंदी, दूसरा जमीन सर्वे और तीसरा स्मार्ट मीटर।
देखिए, बहुत लोग भविष्यवाणी करने वाले बिहार में आए और सब भविष्यवाणी करने वाले आते गए चले गए। अब ये नए भविष्य भविष्यवाणी करने वाले आए हैं, इनका भी 2025 में हम लोग इनका इनका भी हम लोग 2025 में देख लेंगे।
नहीं, Nitish Kumar के साथ थे ना पहले।
Nitish Kumar जी के साथ तो बहुत लोग आते हैं, बहुत लोग चले जाते हैं। Nitish Kumar जी तो 19 साल से वहीं पर खड़े हैं जहां पर 19 साल से बिहार में सरकार है, मुख्यमंत्री है, और लोग आते हैं, लोग चले जाते हैं, रणनीतिकार आते हैं वो भी चले जाते हैं, लेकिन Nitish Kumar वहीं पर खड़े हैं। और 19 सालों में जो उन्होंने काम किया है बिहार के लिए, बिहार की जनता के लिए, बिहार की जनता के साथ जो उनका कमिटमेंट था, वादा था, एक एक करके पूरा किया। और बिहार की जनता Nitish Kumar जी के साथ है। जो लोग इधर उधर की बात कर रहे हैं उनकी बात कोई सुनने वाला नहीं है। बिहारी कहलाना अपमान का विषय था इस, आज बिहारी कहलाना स्वाभिमान का विषय है।
हम्म।
बिहारी आज सर उठा करके किसी भी राज्य में, किसी भी देश में जाता है, बिहारी कहला, बिहारी कि मैं बिहार से आया हूँ और बिहार कितना बदला है। बिहार का गांव आज सुंदर लग रहा है, स्मार्ट बन रहा है, शहर जैसी सुविधा है। वहाँ बिजली है, पानी है, सड़कें हैं, वहाँ पर नल नली और गली है, वहाँ पर विद्यालय है, वहाँ पर अस्पताल है। आज बिहार का गांव स्मार्ट बन गया। यही Nitish Kumar जी की सोच है, यही Nitish Kumar जी की देन है।
चलिए, बिहार का गांव स्मार्ट बन गया, Nitish Kumar का यही सोच है और यही विजन है। तमाम बातों को हमारे साथ रख रहे थे बिहार सरकार के मंत्री श्रवण कुमार। किस तरीके से तमाम चीज़ों को लेकर उन्होंने बताया, आपने सुना। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे लाइव के साथ। धन्यवाद।